हेलो फ्रेंट्स, इस्टेडी क्लासस में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स, आज के इस वीडियो में हम 20 जून 2020 से रिलेटेड जितने भी करेंट आफियर्स के इंपॉर्टेंट क्यूशन बन सकते हैं उसे डिस्कस करने वाले जो आने वाले सभी कमकेड़ी एक्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट्स है तो फ्रेंट्स, आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा आज की इस वीडियो में हम करेंट आफियर्स के स्लेक्टेड टाप 10 क्यूशन लेकर आए हैं फ्रेंट्स, अधि आप इस वीडियो क्लासेज के यूटूब चैनल पर पहली वरा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करिएगा तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा ताकि कोई भी वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके आए चलते हैं आज के फर्स्ट क्यूशन की तरफ आज का हमारा फर्स्ट क्यूशन है किस सहर के हास्पीटल्स एंड नर्सिंग होम एसोसियेशन ने कोविड नाइंटीन के मध्यम और हल के लच्छणों और मामलों वाले रोगियों हित होम केर पहल की सुरुवात किया है किस सहर के Hospitals and Nursing Home Association ने COVID-19 यानि कुरोना वारस के मद्यम और हलके लच्छणों और मामलों वाले रोगियों हित होम केर पहल की शुरुवात किया है तो इसका जो करेक्ट एंसर होगा ओ होगा आपसन नमबर अहमदावाद अहमदावाद Hospitals and Association Nursing Home ने COVID-19 के मद्यम और हलके लच्छणों और मामलों वाले रोगियों के लिए होम केर पहल की शुरुवात किया है संस्था द्वारा सहर की COVID-19 देखवाल किंद्रों पर पढ़ने वाले बोज को कम करने के लिए एह कदम उठाय गया है कारेकर्म के तहट किवल साथ नीजी अस्पतालों को सामिल किया गया है लेकिन संस्था का उद्देश क्या है तो संस्था का उद्देश भविस में 50 अस्पतालों को सामिल करना है AHNA AHNA संग के अध्यच डाक्टर भारत गडवी ने कहा है कि सहर में लगवग 80-85 प्रत्सत रोगियों को विसेश चिकित्सा देख वाल क्यों सकता नहीं है यह पहल उच जोखिम वाले समूहों में आने वाले ब्यक्तियों जैसे की बरिष्ट नागरिकों गर्भावती महिलाओं और रोगियों को कवर नहीं करती है जो की एक चिक्तसा समस्या है आज का सेकेंड की विशन है खेलो भारत राज उत्कृष्टता केंदर खेलो भारत राज उत्कृष्टता केंदर का यस सीए की अस्थापन ईवा और खेलो मामलों के मंत्राले द्वारा कौन सी स्कीम के तहत की जाएगी तो इसका जो करेक्ट एंसर होगा खेलो इंडिया स्कीम की तरह आक्षान नमबर भी इसका करेक्ट एंसर होगा फ्रेंट्स खेलो भारत राज उतक्रिष्टा केंदर के आई या सीए की अस्थापना ईवा और खेल मामलों के मंत्रालाय द्वारा खेल मंत्रालाय खेलो इंडिया इसकें की प्रमुख योजना के तहद की जाएगी योजना के तहद देश में खेल के लिए एक मजबूत परिस्थीत की तंत्र बनाने के उद्दिश से भारत के प्रतेक राज और केंदर सासित प्रदेश में एक भारत राज उतक्रिष्टा केंदर की पहचान की जाएगी पहले चरण में मंत्राला ने आठ राज्यों करनाटक, ओडिशा, केरल, तिलंगाना था अर्वांचल प्रदेश, मडिपूर, मिजोरम और नागा लैंड जैसे प्रुवत्तर राज्यों में सरकारी स्वामित वाले ऐसे खेल सुविदा किंदरों की पहचान की जिने खेलो इ एक्सक्यूशन है, नियुन में से किसने 16 जून 2020 को विश्व प्रतियसपर्दा दिवस रैंकिंग 2020 जारी किया है, तो इसका जो करेक्ट एंसर होगा, ओगा आपसन नंबर से इसका करेक्ट एंसर होगा, प्रवंध विकास सानस्थान ने, फ्रेंड्स प्रवंधन विकास सानस्थान ने 16 जून 2020 को विश्व प्रतियसपर्दी रैंकिंग 2020 जारी किया है, भारत को 2019 में अपनी इस्तती में कोई बदलाव किये बिना सुचकांक में 43 अस्थान पर रखा गया है, भारत 2018 में 44 अस्थान पर और 2019 में 43 अस्थान पर आ गय 43 रैंक कुछ परंपरागत कमजोरियों, मसलन कमजोर बुनियादी धाचा और सिच्छा में अप्रियाप्त निवेश अभी कायम है, सिंगापूर 2019 के बाद से पहले अस्थान पर बना हुआ है, अब उसने सुची में सहुक्त राष्ट अमेरिका को प्रतियस्थापित किया है जिसने 63 देशों को अस्थान दिया, उत्तर उरोपिय देश डेनमार्च 2019 में आठवी अस्थान से दूसरे अस्थान पर आ गया है, आज का नेस्ट क्यूशन है, भारतिय छेतर पर जलवाई परिवर्तन आकलन रिपोर्ट किसने जारी किया है, तो इसको जारी किया है जलवा जलवाई परिवर्तन अनुसंधान केंद्र पूरे ने, आपसन नंबर डे इसका करेक्ट एंसर होगा, फ्रेंट्स सेंटर फार क्लाइमेट चेंज रिसर्च पूरे ने भारतिय छेतर पर जलवाई परिवर्तन आंकलन रिपोर्ट जारी किया, रिपोर्ट में कहा गया कि जल अथि विज्ञानमंत्राला के तहट काम कर रहा है, रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि 1901 से 2018 की आउधी में भारत के आउसत तापमान में लगवग 0.7 degree Celsius की ब्रिद्धी हुई है, कितना की ब्रिद्धी है, 0.7 degree Celsius की ब्रिद्धी हुई है, कब से 1901 से 2018 की बीच, 1901 से 2018 की हुई है, और green house गैसे तापमान में गर्मीक अप्राथमिक कारण हैं, इस रिपोर्ट में सद्धी की अंतक भारत के आउसतन तापमान में 4.4 degree Celsius की ब्रिद्धी दरज की गई है, तक भारत की तापमान में 4.4 degree Celsius की ब्रिद्धी होने की आसंका जटायी गई है आज का next question है, हा अनलाइन दाओं के निप्टान सुविधा की शुरुबात किया है तो इसका जो करेक्ट एंसर होगा होगा एप्यप्फो के छेत्री कार्यालियों से किसी भी अस्थान से अनलाइन दवाओं की निप्टान को सच्छम करने से उन देरी में कमी आएगी जो देशपर में समान नुपसे दावे की बस्तियों के कारेभार को बितित करके हुगा करती थी आज का नेस्ट क्यूशन है बिस्वमर्वस्थली करल यहां सूखा रोग थाम दिवस किस तिथी को मनायता है जो बिस्वमर्वस्थली यहां सूखा रोग थाम दिवस मनायता है वा किस तिथी को मनायता है तो यह मनायता है 17 जून खो आपसन नंबर 20 का करेक्ट एंसर होगा विश्म मरुवस्थली करण एवं सुखा रोक्थाम दिवस का भी से क्या होता है तो food, feed, fiber था विश्म मरुवस्थली करण एवं सुखा रोक्थाम दिवस प्रतिवर्श 17 जून को मना जाता है ताकि लोगों के दैनिक जीवन पर मरुवस्थली करण सूखे और भूमी चरण के प्रभाव के बारे में जारुकता बढ़ा सके और यह प्रतेक ब्यक्ती को मरुवस्थली करण भूमी चरण और सूखे के खिलाप लड़ाई में युगदान देने और मदद करने के लिए आवस्यक है सुस्क उप्र आद्र अर्ध सुस्क और सुस्क छेत्रों में भूमी के चरण को मरुवस्थली करण कहा जाता है और यह मुख्य रोप से मानव जीवन, कारियों और जलवाई परिवर्तनों के कारण होता है मरवस्तली करण का मतलब पहले से मौजूद रेगिस्तानों का बिस्तार नहीं है मरवस्तली करण से निपटने के लिए सयुकत राष्ट कंवेंशन के एक रिपोर्ट के अनुसार दुणियावर में 23% भूमी अधिक उत्पादक नहीं है देश की बिजय परेड में भाग लेने वाली है भारत में त्रिकोडी सिवाएं पहली बार किस देश की बिजय परेड में भाग लेनी वाली है तो है रूस की आपसन नमबर भी इसका करेक्ट एंसर होगा भारत के रच्छा मंतरी राजनात सिंग ने दुतियव वी स्यूद्ध में बिजय की 75 वी एनि 75 वी वर्सगाट के अवसर पर रूस की बिजय दिवस परेड के लिए एक भारतिय त्रिकोडी सिवाओं को भेजने पर सहमती व्यक्ति है जहां दुनिया के अन्य देशों के प्रत कातीय दल को आमंतित किया गया रच्छा मंती ने परेड में भाग लेने के लिए 75 सदस्य दल को भेजने पर सहमती व्यक्ति है जहां अन्य देशों के सैन दलों के भी भाग लेने की उम्मीद है परेड में भाग लेने रूस के लोगों के साथ एक जूडता दिखाने और देवेंदर कुमार सिंग को बित्त मंत्रालाय द्वारा अधिसुचित लगू उद्योग विकास बैंग सिडवी के नए नामित नीदेशक के रूप में नियुक्त किया गया बरतमान में वह सुच मलगू और मध्यम उद्दम मंत्राला के अत्रिक सची और विकास आयुक्त के रूप में सेवारत हैं राम मोहन मिस्त्रा का पदभार समालेंगे देवंद्र कुमार सिंग इगौवर्णेंस में सुधार प्रकिरियाओं के डिश्टिली करण अधिक व्यापार सुविदा और पारदर्शिता के लिए विदेश व्यापार नितियों के निर्माड पर काम करेंगे आजका नेश्ट कीविचन है विष प्रति अस्परदा सुचकांग 2020 में भारत कौन से अस्थान पर है वर्ल्ड कम्टिटिवनेश इंडेक्स में भारत किस अस्थान पर है तो है 43 में अस्थान पर है आपसन नंबर भी इसका करेक्ट एंसर होगा तो इसका करेक्ट अंसरों का भारत आपसन नमबर डी इसका correct answer होगा पसुपतिनाथ मंदिर के स्वच्छता सुविधा के विकास है तू भारत और नेपाल के बीच एक समझवता ग्यापन पर हक्ताक्षर किये गए है समझवता ग्यापन के तहट भारत सरकार परिसर के विकास के लिए नेपाल सरकार को 37.23 यानि 37.23 नेपाली रुपे की बित्ति सहायता प्रदान करेगी संगे मामलों और सामान्य प्रसासन मंत्राला काठमांडू मेट्रोपालिटन सिटी और भायत के दूतावास के बीच समझवता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये गए है भारत सरकार इस परियोजना को नेपाल भारत मैत्री विकास साहिदारी के तहत एक उच्छ प्रभाव समुदाई विकास परियोजना के रुप में बित्त पोसित कर रही है फ्रेंट्स आज का है क्रेंट आफेर्स का वीडियो आपको कैसा लगा आप इसे कमेंट में ज़रू बता है और वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर देजेगा और अपने दोस्तों के भी ज़्यादा से ज़्यादा सेयर कीजेगा और ज्यादा वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को Study Classes को सब्सक्राइब हा सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर दीजेए ताकि कोई भी वीडियो अप्लोड करें सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके और वीडियो देखने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्टिन में दिये हुए लिंक से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं और एधि इस वीडियो का आपको PDF चाहिए आप हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जोएन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है थैंक्यू फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में